नमस्कार दोस्तों, देखिए आज निफ्टी फिफ्टी ने जो क्लोजिंग दिया है एक सौ चौवालीस पॉइंट बढ़त के साथ यहाँ पर क्लोजिंग दिया हुआ है। और बैंक निफ्टी की बात करते हैं हम लोग तो एक सौ चौरानवे पॉइंट बढ़त के साथ यहाँ पर बैंक निफ्टी ने भी क्लोजिंग दिया हुआ है। इंडिया विक्स के बारे में बात करते हैं हम लोग तो सत्रह पॉइंट पर इसने क्लोजिंग दिया हुआ है, ठीक है। तो एक शेयर मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जो कि आप शॉर्ट टर्म के लिए इसमें एंट्री कर सकते हैं। निफ्टी फिफ्टी का शेयर है, देखते हैं हम लोग कि कौन सा शेयर है, कंपनी का नाम क्या है। कंपनी का नाम है यहाँ पर देखिए आप लोग बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं आज कि यहाँ पर हमें किस प्राइस पे एंट्री करना है और हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा, हमारा टारगेट क्या रहेगा, ठीक है। तो इसके देखिए चार्ट को मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ कि हमें किस पॉइंट पे एंट्री करना है। तो स्टॉक देखिए अभी क्लोजिंग दिया है जो सात हज़ार तीन सौ छाछठ रुपये पे, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सात हज़ार तीन सौ छाछठ रुपये पे यहाँ पर स्टॉक ने क्लोजिंग दिया है। हमें एंट्री कहाँ पर करना है हम लोग देखते हैं। तो हमें एंट्री इस वाले पॉइंट पे करना है छः हज़ार आठ सौ इकहत्तर, मतलब सात हज़ार आप इसको राउंड फिगर पकड़ सकते हैं, ठीक है। अगर ये स्टॉक आपको सात हज़ार के आसपास मिलता है तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए इसका सपोर्ट प्राइस यहाँ पर निकल कर आ रहा है छः हज़ार सात सौ से छः हज़ार आठ सौ के बीच में, ठीक है। इस पॉइंट पे अगर आपको ये शेयर मिलता है तो आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। अगर हम स्टॉक का स्टॉप लॉस बताएं आपको कि स्टॉप लॉस आपको क्या रखना है, तो उसके लिए हमें यहाँ पर जाना पड़ेगा हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन पे। इसके कलर को हम लोग चेंज करेंगे, पिंक कलर करेंगे, ठीक है। हमें एंट्री करना है सेवन थाउजेंड के आसपास, ठीक है। ये वाला पॉइंट देखिए एक सपोर्ट पॉइंट है छः हज़ार सात सौ, ओके। हमें स्टॉप लॉस रखना है पाँच हज़ार नौ सौ के आसपास, क्योंकि यहाँ पर से स्टॉक ऊपर एक बार गया है, ठीक है। आप लोग पिंक कलर वाली लाइन चेक करिए, हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन, यहाँ पर लाइन आ गया। हम लोग देखेंगे हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन कहाँ गया, इसको हम लोग हटा देंगे एक बार। पिंक कलर वाली लाइन आप लोग देख सकते हैं पाँच हज़ार नौ सौ तीस रुपये, मतलब कि छः हज़ार रुपये के आसपास। उसके नीचे अगर ये क्लोजिंग देता है तो आप लोग यहाँ से इस स्टॉक को छोड़कर निकल सकते हैं। छः हज़ार का स्टॉप लॉस हमारा रहेगा, टारगेट हमारा रहेगा इससे काफ़ी ऊपर।
ओके, हम लोग देखते हैं टारगेट कहाँ पर हमारा निकल कर आता है। हम लोग एक बार फिर से पिंक कलर की लाइन खींचेंगे। टारगेट हमारा निकल कर आ रहा है first target eight thousand. Okay, second target हम लोग देखते हैं हमें मिलता है कि नहीं। तो फर्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पर आठ हज़ार रुपये आ गया आ गया निकल करके। उसके बाद सेकंड टारगेट हमारा नाइन थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड आएगा, ठीक है। तो आप लोग टारगेट ध्यान में रखकर इसमें एंट्री करिएगा। एंट्री प्राइस है हमारा सात हज़ार के आसपास, स्टॉप लॉस हमारा छः हज़ार के नीचे क्लोजिंग बेसिस। टारगेट हमारा पहला आएगा आठ हज़ार, ठीक है, दूसरा नौ हज़ार, फिर तीसरा टारगेट हमारा दस हज़ार का निकल कर यहाँ पर आ रहा है नौ हज़ार नौ सौ इक्यानवे रुपये, ठीक है। आप लोग टारगेट भी ध्यान में रखिए, स्टॉप लॉस भी रखिए ध्यान में, एंट्री प्राइस और एग्जिट प्राइस भी ध्यान में आप लोग रख के चलिएगा, ठीक है। मैंने सारा प्राइस बता दिया। एंट्री सात हज़ार, स्टॉप लॉस छः हज़ार, फर्स्ट टारगेट आठ हज़ार, फिर नौ हज़ार, फिर दस हज़ार, ठीक है। क्योंकि मार्केट अब यहाँ से ऊपर ही जाने वाली है मुझे लगता है, और गिरावट हो चुकी है। यूक्रेन और रशिया का युद्ध भी अभी लिमिट पे चल रहा है, मतलब बहुत उफान पे नहीं है कि नहीं अब होगा ही होगा। तो आप लोग ध्यान में रख के इसका एंट्री प्राइस, स्टॉप लॉस और टारगेट तभी एंट्री करिएगा, ठीक है। Thank you.